How to open After Effects file in Premiere Pro और how to link After Effects with Premiere Pro. Hello guys, welcome back to another episode of Monday Effects. आज की वीडियो में बात करेंगे कि आप after effects की किसी फाइल को या फिर कोई आपने इफेक्ट क्रिएट किया है after effects में एंड आप उसे प्रीमियर प्रो में ओपन करना चाहते हैं उस फाइल को, ना कि आप after effects में वो चीज़ रेंडर करें, उसे वीडियो में कन्वर्ट करें, उसके बाद करें। आप डायरेक्टली उसे after effects में कन्वर्ट करना चाहते हैं लाइक after effects की फाइल में, एंड then उसे प्रीमियर प्रो में यूज़ करना चाहते हैं आपने जो इफेक्ट क्रिएट किया हुआ है। तो आज की वीडियो में उसके बारे में बात करेंगे। So let's get started. So guys, सबसे पहले आप देख सकते हैं कि मैंने प्रीमियर प्रो ओपन किया हुआ है, मैंने एक प्रोजेक्ट क्रिएट किया हुआ है। सबसे पहले हम after effects की फाइल क्रिएट कर लेते हैं एक। तो उसके लिए मैं after effects ओपन कर लेता हूँ सिंपली। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने कॉम्पोजिशन क्रिएट कर रखी है। आप कॉम्पोजिशन क्रिएट कर सकते हैं न्यू कॉम्पोजिशन में। अभी फिलहाल के लिए हम बात कर लेते हैं नॉर्मल जो हम सिंपल टेक्स्ट एनिमेशन कर लेते हैं after effects में, एंड वो मैं आपको dynamic लिंकिंग के साथ बताऊंगा कि आप कैसे after effects में चेंजेस करेंगे वो प्रीमियर प्रो में ऑटोमेटिकली चेंजेस हो जाएंगे। तो आप उसे लिंक कर सकते हैं, जैसे हम फोटोशॉप को भी लिंक करते हैं, अदर सॉफ्टवेयर हैं हम उन्हें भी लिंक करते हैं प्रीमियर प्रो के साथ। तो उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो मैं सिंपली यहाँ पे एक टेक्स्ट लेयर क्रिएट कर लेता हूँ टेक्स्ट टूल की हेल्प से। तो आप देख सकते हैं कि मैंने एक टेक्स्ट लेयर क्रिएट कर लिया है। मैं इस पर सिंपली एक इफेक्ट अप्लाई कर देता हूँ, लाइक टेक्स्ट प्रीसेट में अप्लाई कर देता हूँ, एनिमेशन प्रीसेट। आप देख सकते हैं हमारा जो टेक्स्ट है वो एनिमेट हो रहा है ईजिली। अब मान लीजिए मुझे after effects की फाइल प्रीमियर प्रो में एज it is use करनी है, ना कि मुझे रेंडर निकालना है। मैं डायरेक्ट यूज़ करना चाहता हूँ after effects की फाइल को प्रीमियर प्रो में। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, उसके लिए आपको प्रीमियर प्रो ओपन करना है एंड then आपको यहाँ पे अपनी जो after effects की फाइल है वो इंपोर्ट करनी होगी। इंपोर्ट के लिए कई सारे मेथड हैं, आप उनका यूज़ कर सकते हैं। मैंने वीडियोस बनाई हुई हैं, आप उन्हें भी चेकआउट कर सकते हैं। आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर ऊपर कार्ड्स में आ रहा होगा। एंड अभी हम सिंपली डबल क्लिक करके इंपोर्ट कर लेते हैं। यहाँ पे आपकी इंपोर्ट डायलॉग विंडो ओपन हो जाएगी। उसके बाद आपने जो अपनी after effects की फाइल है जो आपने सेव करके रखी हुई है जिस लोकेशन पे, आपको सिंपली वो सेलेक्ट करनी है। लाइक आप देख सकते हैं, मैं आपको शो कर देता हूँ। after effects की फाइल आपको यहाँ पे शो हो रही है, आपको सिंपली क्लिक करना है एंड then open. उसके बाद आपको एक और विंडो शो होगी, पॉपअप विंडो आपको शो होती है। आप देख सकते हैं हमने जो after effects में एक कॉम्पोजिशन क्रिएट की हुई थी, आपको यहाँ पे वो सिंपली शो हो रही है, उसका नेम शो हो रहा है। तो आपको सिंपली वो सिलेक्ट करनी है एंड then click okay. आपकी एक वो आपकी एक और बार आपको कंफर्मेशन मांगता है, अगर आपके प्रीमियर प्रो में मांगता है तो आप दोबारा सेलेक्ट कर लीजिए, कोई ऐसा इशू नहीं है। तो मैं सिंपली सेलेक्ट कर लेता हूँ। आप देख सकते हैं कि हमारी एक मीडिया इंपोर्ट हो चुका है हमारे प्रोजेक्ट पैनल में ए ई के नाम से, एंड आपको यहाँ पे एक्सटेंशन भी मिल जाता है after effects फाइल का। तो आपको यहाँ पे फ्रेम रेट मिल जाता है, मीडिया स्टार्ट पॉइंट मिल जाती है, सारी डिटेल मिल जाती है कि कितने ड्यूरेशन है उसकी। तो ये एक लेयर क्रिएट हो चुकी है, एक मीडिया क्रिएट हो चुकी है। इसे हम सिंपली अपने प्रीमियर प्रो की टाइमलाइन में इंपोर्ट कर लेंगे। तो उसके लिए सिंपली आप ड्रैग करके अपने ड्रॉप कर सकते हैं अपनी मीडिया को। अब आप प्ले करके देखते हैं तो आपका जो after effects में आपकी कॉम्पोजिशन में जो टेक्स्ट एनिमेट हुआ था वो आपको सिंपली यहाँ पे शो हो जाएगा। ये सबसे सिंपल मेथड है after effects की किसी भी फाइल को आप प्रीमियर प्रो में यूज़ कर सकते हैं, उसे लिंक कर सकते हैं। अब मान लीजिए मैं after effects में कुछ चेंजेस करता हूँ। मान लीजिए मैं अपने premiere essential जो उन्होंने नेम लिखा है मैं उसमें से एसेंशियल डिलीट कर देता हूँ, इरेज कर देता हूँ अभी फिलहाल के लिए।
एंड यहाँ पे आपको सिंपली कंट्रोल एस करना होगा, आपका जो आप फाइल है after effects की फाइल उसको सेव करनी होगी ताकि कुछ डैमेज ना हो प्रीमियर प्रो में अगर आप उसे लिंक करें तो। उसके बाद आप देख सकते हैं जो हमारी फाइल है वो ऑटोमेटिकली अपडेट हो चुकी है। आप यहाँ पर प्रीमियर शो हो रहा है आपको। इस हिसाब से हम after effects की कोई भी फाइल हो उसे हम प्रीमियर प्रो में यूज़ कर सकते हैं विद डायनामिक लिंकिंग के साथ। dynamic link क्रिएट करने से ये होता है, आप जो भी इफेक्ट अप्लाई करेंगे after effects में, आपने dynamic link क्रिएट किया हुआ है प्रीमियर प्रो के साथ, तो वो चेंज आपका प्रीमियर प्रो में ऑटोमेटिकली अपडेट हो जाएगा। आप कोई भी इफेक्ट अप्लाई करिए, कोई भी आप ट्रांजिशन डालिए, कोई भी इफेक्ट अप्लाई करिए, आप कुछ भी करिए, उसमें आपको जो भी चेंजेस अगर आप करते हैं वो प्रीमियर प्रो में ऑटोमेटिकली अपडेट हो जाएंगे। यही डायनामिक लिंकिंग हमारी काम करती है फोटोशॉप के साथ and other software like Audition है एंड एडोबी इलस्ट्रेटर है, उसके साथ भी यही डायनामिक लिंकिंग काम करती है जो प्रीमियर प्रो आपको अलाउ करता है। सो that's for it. आज की वीडियो में हमने बात की क्या प्रीमियर प्रो में after effects की फाइल को कैसे इंपोर्ट कर सकते हैं एंड then कैसे आप यूज़ कर सकते हैं। आने वाली वीडियोस में मैं आपको बताऊंगा कि आप डिफरेंट टाइप के इफेक्ट्स कैसे क्रिएट कर सकते हैं after effects में एंड then आप उसे प्रीमियर प्रो में ईजिली इंपोर्ट कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में हमने सिंपली टेक्स्ट के बारे में जाना। सो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो like the video and subscribe to our channel. So goodbye for today, see you soon in the next video. Bye bye, peace.